हेलो बच्चों, जैसे जैसे एग्ज़ाम पास में आना वैसे काफ़ी बच्चों को anxiety होगी, बहुत सारे कन्फ्यूज़न होंगे और वो जानना चाहेंगे कि यार इसका solution क्या है, इस इस सिचुएशन में मैं क्या करूं। तो ऐसे टाइम पे Team Competishun is with you and we have decided कि हम एक सीरीज़ ऑफ वीडियोज़ स्टार्ट करें जिसमें हम टिप्स और जो भी पॉइंट्स टू रिमेंबर है, लास्ट टाइम में कौन कौन से पिटफॉल्स हैं, बच्चे यूजली क्या क्या गलती करते हैं, वो गाइडेंस देने के लिए we will be starting this series of videos and that is IIT JEE 2022 mains exam के लिए। और वैसे तो देखो एक्सपीरियंस के बेसिस पे I can make a video of 2 hours जिसमें सारे पॉसिबल चीज़ को हम एक साथ डाल दिए डाल दें कि क्या क्या गलती कर सकते हैं। बट उसमें मैक्सिमम जगह पे क्या होता है कि अगर हम 3-4 पॉइंट डील करें तो बच्चा 4 पॉइंट में से एक पॉइंट उठा के यूजली बाकी चीज़ों को मतलब उसके दिमाग से निकल जाता है, कोई एक चीज़ अगर उसको क्लिक करती है। बट गलती तो किसी भी आ, किसी भी पॉइंट के साथ हो सकती है, कोई भी पॉइंट ऐसा हो सकता है कि जिसको अगर तुम मिस कर दो या फिर नज़रअंदाज कर दो तो उसका तुम्हें एग्ज़ाम में पे करना पड़े। इसीलिए हमने ये सोचा है कि जो भी हम सीरीज़ बनाएंगे उसमें एक टॉपिक एक वीडियो के अंदर लेंगे और will try to make it as short as possible ताकि टाइम वेस्ट ना हो। तो इसी एम के साथ let's start. आज का टॉपिक है कि जैसे जैसे एग्ज़ाम पास में आता है और अगर किसी बच्चे का एक टॉपिक या एक चैप्टर वीक है तो उसको ये समझ में नहीं आता कि मैं इसमें कितना टाइम इन्वेस्ट करूं, मैं इसको बिल्कुल सॉलिड बना लूं या फिर मैं कुछ पोर्शन अभी कर लूं ताकि मेंस में मैं एक रीजनेबल फाइट दे पाऊँ उस चैप्टर के अंदर और बाकी मैं मेंस के बात करूं। तो देखो इसका कोई डेफिनेट आंसर नहीं है कि कितना टाइम मेरे को डिवोट करना चाहिए। मैं 4-5 पॉइंट तुम्हारे सामने रखूँगा, उससे तुम्हें शायद काफ़ी कुछ चीज़ें समझ में आ जाएंगी इसी क्वेश्चन के रिस्पेक्ट में, इसी कन्फ्यूज़न के रिस्पेक्ट में। सबसे पहला चीज़ तो ये कि ऑफकोर्स चैप्टर के लेंथ पर डिपेंड करता है कि हमें कितना टाइम लगाना है। अगर हम एओडी जैसा चैप्टर उठाएंगे, कॉम्प्लेक्स नंबर जैसा चैप्टर उठाएंगे तो उसमें तो खूब टाइम लगेगा ही लगेगा क्योंकि those are big chapters. बाकी डिटर्मिनेंट जैसा टॉपिक हो गया या और कोई छोटा टॉपिक हो गया जिसमें हमें कम टाइम लगेगा, तो एक तो चैप्टर की लेंथ क्या है उस पर डिपेंड ऑफकोर्स करेगा कि कितना टाइम लगेगा। दूसरा, हमें दोनों ही डायरेक्शन में नहीं जाना चाहिए, मतलब ऐसा भी नहीं कि हम बहुत जल्दी जल्दी, जैसे मेरे को लगे यार एग्जाम बिल्कुल पास में आना है, टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए और हम जल्दी जल्दी उसको पढ़ के रख दें, तो उससे क्या होगा कि अगर बहुत जल्दी जल्दी तुम पढ़ के रखोगे विदाउट कुछ समझे हुए, जस्ट एक बार रीडिंग लगा दी तो तुम 4 बार भी रीडिंग लगाओगे तो भी तुम्हारा लेवल वही रहेगा और जितना भी तुमने टाइम उसमें इन्वेस्ट किया है उतना बेकार हो जाएगा। तो हमें ऑफकोर्स चीज़ों को समझने की कोशिश करनी चाहिए कि वो क्या बोल रहा है, और जो भी मेंस लेवल की एक्सरसाइज है उसमें हमारे 50-60% क्वेश्चन हमसे खुद बनने चाहिए। अगर वो खुद बनने हैं तो उसका मतलब क्या है कि we are good to go for mains examination and we should not go to other extreme also. जैसे कुछ बच्चे वीडियो देखते समय ये बोलते हैं कि सर हम चैप्टर को सॉलिड करना चाहते हैं क्योंकि इससे खूब क्वेश्चंस आते हैं और मैं हर स्टेप को समझने की कोशिश करता हूँ और 1.5 घंटे का वीडियो देखने में मेरे को 3 घंटे लग जाते हैं, तो that is also not an ideal situation. जो हम वीडियो बना रहे हैं वो पहले ही काफ़ी स्लो पेस पे बनाया जाता है, तो अगर 1.5 घंटे का वीडियो है you are suppose to finish it in 1.5 hours only. अगर एक घंटा 40 मिनट लगता है वो भी चलता है, बट उससे ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए। तो हमें तो वीडियो एक लेंथ में देखना चाहिए और हर चीज़ में हम बाल की खाल ना निकालें। अच्छा, इसमें मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगा कि हर चैप्टर में कुछ थोड़ा सा टफ पोर्शन होता है, कुछ मॉडरेट पोर्शन होता है, कुछ ईजी पोर्शन होता है। तो अगर टाइम की कमी है, जैसे ऑफकोर्स अगर मेरा एक ही चैप्टर बचा हुआ है और एग्जाम अभी 2 महीने दूर है, तो of course I can invest full time और उसको हम पूरा ही 100% तक करें। बट अगर मान लिया मेरे 5-6 चैप्टर बचे हुए हैं, एग्जाम पास में आने वाले हैं, तो आई वुड लाइक कि उसको एक मिनिमम लेवल तक ले जाके हम छोड़ दें, बाकी मेंस के बाद करें। तो हर चैप्टर में कुछ ईजी पोर्शन होगा और कुछ थोड़ा सा टफ पोर्शन होगा। यूजुअली ऐसे होता है कि 80% जो पोर्शन है वो जो भी बच्चा सीरियसली फाइट कर रहा है उसको अच्छी तरह से समझ में आ जाता है अगर वो टाइम दे तो, और बाकी जो 20% है उसमें उसको थोड़ा सा दिक्कत होता है। और एक मतलब ऐसा कोई मेजरमेंट तो है नहीं, बट एक थंब रूल हम ऐसे बोल सकते हैं कि किसी भी चैप्टर में डुएबल पोर्शन, ईजी या प्रोसीजरल पोर्शन, जो पोर्शन जो 80% है उसको करने में अगर मेरा मान लिया 4 आवर्स लग रहा है, तो लास्ट का जो 20% है उसको समझने में भी मेरा 4 आवर्स ही जाता है। तो अगर हमारे पास टाइम कम है तो इट इज़ एडवाइजेबल कि वो लास्ट वाला पोर्शन हम अभी के लिए छोड़ दें। पहले वाला जो पोर्शन है जिसको हमने बोला 80% ऑफ ऑफ द पोर्शन है किसी भी चैप्टर का, जिसमें प्रोसीजरल या फिर जिसे बोलते हैं ना कि एक पैटर्न पे बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, वो हमें करने आने चाहिए। तो इस सिलसिले में मैं क्या बोलूँगा कि हमें अगर हम मान लें हमारे पास किसी भी चैप्टर के 4 वीडियो लेक्चर हैं, तो वो एट ए स्ट्रेच देखना चाहिए, वीडियो देखते जाओ, उसमें बहुत ज़्यादा बाल की खाल ना निकालें कि हम 1.5 घंटे का वीडियो देखने में हमें 3 घंटे लग जाए, वो मतलब फिर हम गलत डायरेक्शन में जा रहे हैं। पहला चीज़ ये हो गया। दूसरा, ये ख़त्म करने के बाद जो भी मेंस लेवल की एक्सरसाइज है हमारे पास, उसमें हमारे पास लगभग मतलब हमारे से लगभग 50% क्वेश्चंस होने चाहिए। 100% क्वेश्चन की कोई गारंटी नहीं दे सकता, वो तो टफ क्वेश्चन कभी भी आ सकता है। तो अगर हमारे 50% क्वेश्चन तक हो रहा है तो उसका मतलब क्या है कि you are good to go for that chapter. So ये हमारा टेक था इस क्वेश्चन के ऊपर। Hope it will be useful for you. All the best.